तो भाई लोग 3D curve super AMOLED display वाला फोन अगर आप मार्केट में लेने जाओगे दूसरा अदर ब्रांड का तो आपको बीस हजार, पच्चीस हजार या फिर तीस हजार पे करना पड़ेगा। लेकिन वही same features 3D curve super AMOLED display आपको itel का S23 में मिल जाता है भाई तेरह चौदह हजार के बजट में। ऑफर लगाओगे तेरह हजार में मिल जाएगा और ऑफर नहीं लगाओगे तो आपको चौदह हजार में मिल जाएगा। मतलब यहाँ पर इतना ज्यादा प्राइस का डिफरेंस आप देख सकते हो, कहां पर तेरह चौदह हजार और कहां पर भाई बीस पच्चीस हजार, इतना डिफरेंस, फिर भी सेम फीचर्स यहाँ पर itel का S23 plus में हमें दिया जा रहा है। इसलिए काफी सारा भाई एक्साइटेड भी है इस फोन को परचेस करने के लिए। फोन का डिजाइन भी काफी अच्छा है और साथ में दोस्तों यहाँ पर आठ जीबी रैम दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज के साथ आया है। मतलब सब कुछ बेहतर है गाइस, लेकिन एक ही क्वेश्चन निकल के आता है, ये फोन भाई फोर जी के साथ इंडिया पे लॉन्च किया गया है। अगर ये फोन फाइव जी के साथ आता है ना तो तबाही मचा देता है, क्योंकि मेरे वीडियो में दोस्तों इतना सारा कमेंट आ रहा है कि क्या ही बताऊं भाई, इसका फाइव जी वेरिएंट भी आएगा क्या, या फिर आएगा तो कब तक आएगा। तो मैं इतना ज्यादा कमेंट देखा ना, उसके बाद मैं रह नहीं पाया, फिर मुझे ये वीडियो बनाना पड़ा। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग जानते हैं itel का S23 plus three D curve super AMOLED display के साथ फाइव जी के साथ, मतलब फाइव जी वेरिएंट आपको कब तक देखने को मिलेगा। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो गाइस, उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, लाइक का टारगेट एक हजार सेट करता हूं, प्लीज उससे ज्यादा आप लोग कंप्लीट करवा दें। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक कमेंट दिखाना चाहूंगा। यहां पर आप स्क्रीनशॉट देख सकते हो गाइस, भाई ने मुझे कमेंट करके पूछा है कि भाई itel का S23 plus का 5G वेरिएंट कब आएगा। देखिए itel ने ना कुछ ही दिन पहले एक 5G फोन को इंडिया पे लॉन्च किया है और ये एक लौता 5G फोन है itel का। मतलब इससे पहले itel ने कोई भी 5G फोन लॉन्च भी नहीं किया था और ये फर्स्ट फोन है जो कि मार्केट में आया है। लेकिन भाई मार्केट में तबाही मचा के रखा है itel का P55 5G की बात कर रहा हूं। डिजाइन फोन का एक्चुअली में काफी बढ़िया है। आठ जीबी एक सौ अट्ठाईस जीबी के साथ हमें दस हजार के बजट में देखने को मिल जाता है, वो भी MediaTek Dimensity six zero eight zero powerful five G chipset के साथ, जहां पर फाइव जी डेफिनेटली काफी मजे से यूज कर पाओगे क्योंकि दस फाइव जी बैंड है। और भाई ट्रू यहां पर आप गेम खेल पाओगे क्योंकि यहां पर पावरफुल चिपसेट है, तो चाहे आप पबजी खेलो, बीजीएमआई खेलो या फिर फ्री फायर, आराम से चल जाएगा। मतलब 5G फोन तो itel ने लॉन्च करके रखा है मार्केट में। अब यहां पर क्वेश्चन आता है कि भाई itel का जो ये S23 plus आया है वो भाई 4G के साथ आया है, लेकिन यहां पर अगर मतलब यूनिसोक का T six one six four G chipset को हटा के कोई 5G चिपसेट अगर यहाँ पर डाल देता तो काफी बेहतर होता। फोन भाई काफी अच्छा मार्केट करता और मुझे पता है आप लोग इसको परचेस भी जरूर करते, क्योंकि अभी के टाइम में अगर आप बारह तेरह हजार या फिर चौदह पंद्रह हजार पे कर रहे हो तो डेफिनेटली आपको 5G फोन ही लेना चाहिए, क्योंकि itel ने खुद भाई P55 को लॉन्च करके रखा है भाई दस हजार के बजट में, वो भी पावरफुल 5G चिपसेट के साथ। तो अभी के टाइम में डेफिनेटली 5G लेना ही चाहिए। लेकिन यहाँ पर इस फोन में तो हमें 5G नहीं मिल रहा है, तो उसके लिए हमें 5G वेरिएंट का तो वेट करना पड़ेगा ना। तो यहाँ पर दोस्तों 5G वेरिएंट क्यों नहीं लॉन्च किया itel ने, वो भी आपको सबसे पहले समझना पड़ेगा। उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि कब तक आपको मिलेगा। itel का S23 plus जो 4G वेरिएंट आया है दोस्तों, वहां पर आप देखो भाई, एक तो 3D curve AMOLED display दे रहा है, वो भी भाई बीस पच्चीस हजार का फोन में हमें मिलता है, वो आपको तेरह चौदह हजार में दे रहा है। साथ में आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी दे रहा है। और साथ में दोस्तों यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन है, बत्तीस मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है, पांच हजार एमएच बैटरी है, अठारह वाट का चार्जर है, मतलब एक कंप्लीट पैकेज कह सकते हो। अब ये सब कुछ देने के बाद अगर फाइव जी चिपसेट इस फोन में डाल के अगर इसको फाइव जी बना जाता तो भाई इसका प्राइस फिर से वही सत्रह अठारह उन्नीस तक चला जाता और फिर आप लोग भाई इसको परचेस नहीं करते, इसलिए यहाँ पर फाइव जी चिपसेट नहीं डाला गया। लेकिन यहाँ पर जो मैंने आपको बताया गाइस, काफी सारा भाई ने मुझे कमेंट किया है कि भाई itel का S23 plus का फाइव जी वेरिएंट कब आएगा। तो देखिए मैं आपको बता दूं, itel S23 इससे पहले लॉन्च हुआ था, आपको शायद पता होगा। अब उसका ये बड़ा भाई आया है itel S23 plus, जिसमें 3D curve AMOLED display दिया गया। अब इसका मतलब यहाँ पर ये फोर जी के साथ आया है तो इसका जो फाइव जी वेरिएंट होगा तो वो भाई सेम नाम से आपको देखने को नहीं मिलेगा। शायद यहाँ पर फाइव जी वेरिएंट आ सकता है, क्योंकि हर ब्रांड अपना जो सीरीज है उसको धीरे धीरे अपग्रेड कर रहा है, तो यहाँ पर डेफिनेटली आपको फाइव जी देखने को मिलेगा, लेकिन इस नाम से नहीं देखने को मिलेगा। itel S23 plus five G के नाम से देखने को नहीं मिलेगा, शायद itel S24 plus five G के नाम से देखने को मिलेगा। और उसका प्राइस पंद्रह हजार के ऊपर जाने वाला है, क्योंकि मैंने आपको कैलकुलेशन दिखा दिया। अगर फाइव जी के साथ ये सारे फीचर्स मतलब डाल दिया जाए ना तो फिर प्राइस ऑटोमेटिकली ज़्यादा हो जाएगा। तो आप लोगों को शायद क्लियर हो गया होगा। अगर आप यहाँ पर ये फोन लेना चाहते हो तो ले सकते हो। बाकी इसका दो प्रॉब्लम भी है, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो चैनल पे डाल के रखा है, तो जाके देख सकते हो। अगर आप सोच रहे हो भाई itel के ऊपर हम लोग विश्वास कर सकते हैं या फिर ट्रस्ट कर सकते हैं या फिर नहीं, तो उसके बारे में भी मैंने चैनल पर वीडियो डाल के रखा है, वो भी जाके देख सकते हो। बाकी ये था आज का वीडियो गाइस, कैसा लगा कमेंट करके बताना। ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना, ये बिल्कुल ही फ्री है दोस्तों। आप लोग सब्सक्राइब करोगे तो आपको पैसा नहीं लगेगा, लेकिन मुझे थोड़ा सा अच्छा लगेगा। बाकी मिलते हैं इस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tuned and keep watching.